जैश्री राधे, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम, भगवन नाम की महिमा, कल्यान पत्रिका से प्रत्तिक मनुष्य यही चाहता है कि मैं सदा बना रहूं, कभी मेरा अंत नहों, मोड़ और अज्ञानी कोई नहीं बनना चाहता कोई यह भी नहीं चाहता कि आज जो सुख मुझे प्राप्त है, वह कल मेरे पास न रहे अर्थार, प्रकार अंतर से वह सत सदा रहने वाला, चित सब कुछ जानने वाला, आनंद कभी न मिटने वाला, शाश्वत सुख ही चाहता है इस प्रकार की इस्थिती प्राप्त करने के लिए हमारे अनुभवी संत महापुर्शों और सत शास्त्रों ने सच्चिदा नंद की शरण में जाने का उपदेश किया है भक्तों की भावना से वे सच्चिदा नंद, निखिल ब्रमांड नायक, राम कृष्ण शेव शक्ती, गणेश आदी, असंखे रूपों में अवतरित हुए और अपनी अपनी स्थिती के अनुसार भक्तों ने उनकी उपासना करके अपने चरम लक्षे, परमपद, अथ्वा शाष्वत सांती को प्राप्त किया है एक ही गंतव्य की और जाने वाले विभिन मार्गों की भाती, अधिकारी भेद से उपासना के भी अनेक मार्ग है उन परम दया में प्रभू को अपनी भावना के अनुसार भक्त जन प्राप्त करते आये हैं ऐसे असंखे उधार्ण अपने धार्मिक तिहासों में मिलते हैं उपासना का सबसे सरल और सुगम उपाय हमारे मनीशियों ने नाम जब बताया है भगवन नाम जबके अपार महिमा का वर्णन करते हुए भक्त अग्रगने प्रातैस मनिये पुझे पाद गोस्वामी जीने तो यहां तक कह दिया राम नसके ही नाम गुनंगाई फिर नाम जबके अपार महिमा का नाम जबके अताह सागर का पार अलपग्गे मनुष्य कैसे पा सकता है नाम जबकी महिमा का वर्णन करते हुए गो स्वामी जी ने अपने अनुभव की जो अभी व्यक्ति श्री राम चरित मानस में की है उसे हिर्देंगम करके साधकों को अलोकिक प्रेणा मिलती है नाम प्रभाव जान सिवनी को काल कूट फल दीन अमी को नहीं कली कर्म न भक्ति विवे को राम नाम अवलंबन एको कहों कहां लगी नाम बढ़ाई राम न सकी ही नाम गुन गाई नाम जबके अमित प्रभाव से डाकु रतनाकर महर्शी वाल में की बन गए अवधरदानी आशुतोष भगवान शंकर ने नाम जबके प्रभाव से ही हलाहल को कंठ में धारन कर लिया और नील कंठ बनकर संसार को भस्मी भूत होने से बचा लिया भगवान नाम की ऐसी अपार महिमा को समझ कर जो नाम जबका आश्र लेते हैं उनका यह लोक और परलोक दोनों आनन्द से परिपून हो जाते हैं नाम के प्रभाव से असंख्य साद्गों को चमतकार मई सिद्धिया प्राप्त हुई है साधारन मानव यदी महान विपत्तियों और दुर निवार संकटों के आने पर भगवन नाम का समरन का सहारा ले तो निश्चे ही उसके संकटों से मुक्ती मिल जाएगी उसको संकटों से मुक्ती मिल जाएगी नाम जब के प्रभाव से ही भक्त शीरोमनी बालक प्रहलाद को धतक्ती हुई जुआला भस्म नहीं कर सकी बालक धुरूव को अविचल पद्वी प्राप्त हुई नामजब के प्रभाव से महावीर हनुमान जी ने रामजी को अपना रिणिया बना कर अपने वश में कर लिया इस घोर कलिकाल में भी जो बड़ भागी भगवन नाम का आश्रे नहीं छोड़ते उनको सभी शास्त्र अनमोदित कारे सफल होते हैं भगवन नाम के प्रभाव से माता और पिता की भाती सदैव उनकी अलक्षित रूप से सुरक्षा होती है भौतिक्ता वाद की चका चोंध में आज का मानव अपने कर्तव वेपत से विमुक होता जा रहा है दूशित शिक्षा के विश्व व्यापी प्रभाव से मन और मस्तिश्क पर पतन की कालिमा का बहुत मोटा आवरण पड़ता जा रहा है पतन की और तिवर गती से अग्रसर होने वाले मानव सवमुदाय में आज भगवन नाम की महिमा का परचार होने की सरवाधिक आवश्यक्ता है इस काल में सम्यक परकार से नय तो निश्काम कर्म की साधना हो सकती है और नय भक्ती योग की केवल राम नाम का अवलंब ही मानव मात्र को इस महान संकट से मुक्त कर सकता है त्रिविद ताप संतप्त मानव के लिए इस से अधिक सरल सुगम कोई अन्य उपाय और साधन नहीं है आज हमारे जीवन में बाहर और भीतर जो गहन अंधकार चाया हुआ है उसे हटाने के लिए नाम जबके अमित प्रभाव को हिर्देंगम करने की आवश्यक्ता है जो चाहिशी उजियार भगवान श्री कृष्ण ने अपने परम प्रिय भक्त अर्जुन से अपनी विभूतियों का वर्णन करते हुए बताया यग्यों में मैं जब यग्य हूँ अगनी पुरान में जब शब्द का अर्थ इस प्रकार बताया गया है जब शब्द से जन्म का विच्छेद और पैसे पाप का नाश जो जनम मरण और पाप का नाश करने वाला है उसको जब कहते हैं जब दो प्रकार से होता है वाचक और मानसिक वाचक जब में ही प्रकार अंतर से उपानशु जब भी आता है इस प्रकार जब के तीन भेद होते हैं वाचिक उपांशो और मांसिक वाचिक जब की व्याक्या में इस प्रकार बताया गया है जब मंत्र का उचारण इस पश्ट सुनाई दे तो वह वाचिक जब कहलाता है उपान्शु जब मंत्र का उच्चारण इस प्रकार किया जाए कि होट धीरे धीरे हिलते रहे और पास बैठा हुआ व्यक्ति भी उसे न सुन सके जाप करने वाला स्वेम ही सुनता हो तो उसे उपान्शु जब कहते है मान्सिक जब का लक्षन इस प्रकार बताया गया है जब मंत्र के पद और अक्षरों का शब्दार्थ सहित अंतर मन के द्वारा विचार किया जाए نہ होट हिले ना जीब उसे मान्सिक जब कहते है इस प्रकार का जब सवश्रेष्ट माना जाता है श्रीमत भागवत में आया है कि संकेत में हसी मजाक में अथ्वा अवहेलना से भी जो भगवान का नाम लेता है तो नाम सब पापों का नाश कर देता है गिरते हुए फिसलते हुए छीकते हुए विवश होकर भी जो मनुष्य हरे नमह का उचायन करता है वह सब पापों से छूट जाता है इस प्रकार के अनेक प्रमान शास्त्रों में मिलते हैं अश्रद्धा से विवश होकर भी किये हुए नाम जब का इतना महत्म है तो श्रद्धा पूर्वक सविधी निरंतर जब की अपरम पार महिमा का वर्णन इस छुद्र लेखनी से कैसे हो सकता है इस प्रकार अनुभूत संतों द्वारा नाम की जब महिमा बताई गई है नाम जब की अपार महिमा का वर्णन लेखनी और वानी से संभव नहीं है उसके सुखद अनुभूती तो इस पत के पतिक को ही हो सकती है नाम की महिमा अपार है यह भगवान की प्रतेक्ष विभूती है मानव जीवन के कल्यान का सर्व सुलब एवं सर्वोत्तम साधन नाम जब ही है जो कल्यान कामी जन इस जीवन में अपने चरम लक्ष को प्राप्त करने के चुक हैं उन्हें भगवान वेद व्यास के इस घोश को कभी विस्मृत नहीं करना चाहिए हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एवकेवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्य था जैश्री राधे रंग महल में बिलसही दो एक समान रंग महल में बिलसही रंग महल में बिलसही दो एक समान आआ आए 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 प्यारी जू प्यारी की जीवन प्यारी जू प्यारी की जीवन प्यारो प्यारी प्राण अधार प्यारो प्यारी प्राण अधार प्यारी जू प्यारी की जीवन प्यारी जू प्यारी की जीवन प्यारी जू प्यारी की जीवन प्यार के उर्माना प्यारो प्यारी के उर्हार प्यारो प्यारी के उरहा प्यारी जू प्यारे की जीवन प्यारी जू प्यारे की जीवन प्यारो प्यारी प्राण अधार प्यारी जू प्यारे की जीवन हां प्यारी प्यारे रंग महल में रंग महल में प्यारी प्यारे रंग महल में रंग भरे दो करत बिहार प्यारी प्यारे रंग महल में रंग भरे दो करत बिहारी प्यारे रंग महल में प्यारी प्यारे रंग महल में रंग महल में रंग भरे दोगु करत बिहार रंग भरे दोगु करत बिहार प्यारे जू प्यारे कीजिवन प्यारो प्यारे प्राण अधार रंग भरी निर्खत हर खत ही ये रंग भरी आँ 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 रंग भरी निर्खत हर खत ही ये रंग भरी आँ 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 सकल सुख सार रंग भरी निरे खत हर खत रंग भरी रंग भरी निरे खत हर खत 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 रंग रंग भरी निरे खत हर प्यारी जू प्यारी तुए जीवन प्यारों प्यारी प्राण अधार प्यारों प्यारे थार जू प्यारे केजिवन प्यारी जू अधार